नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों, मैं आज आपको किस तरीके से आप भोग या भोजन जो है नवरात्रि के दौरान माँ को अर्पण करेंगे उसकी कुछ विधि मैं आपको बताने वाला हूँ। भोग और भोजन जो है वो तो हर प्रदेश में अपने अपने होते हैं, हर परिवार में अपने अपने होते हैं, कुछ समुदाय में अपने अपने होते हैं। मैं उस बारे में बात नहीं कर रहा हूँ कि क्या भोग आप चढ़ाएंगे, क्या भोजन आप चढ़ाएंगे, वो आप अपने पसंद के हिसाब से चढ़ाइए। मैं ज़्यादातर आपने देखा होगा मेरे वीडियो में मैं भोग और भोजन के बारे में बिल्कुल बात नहीं करता हूँ, क्योंकि हर प्रदेश में हर चीज़ नहीं मिलता है और हर परिवार में अपने अपने भोग और भोजन बनाने का अपना एक तरीका होता है। तो इस वजह से जो है मैं उस बारे में कोई अलग से बात नहीं करता हूँ दोस्तों। पर भोग या भोजन आप चाहे किसी भी प्रदेश में रहते हैं, वहाँ पर इन सारी मैं जो रूल्स आपको बता रहा हूँ अगर आप वो फॉलो कर पाते तो ये बहुत ही अच्छा होगा। मैंने ये जो रूल्स जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये मैंने दक्षिण भारत से सीखा था। मुझे वहाँ पर इसके पीछे का जो लॉजिक है, इसके पीछे का जो कारण उन्होंने मुझे बताया था, मुझे वो बहुत अच्छा लगा था। तो यही जो है मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। मैंने इसे अपनी पूजा में ऐड किया क्योंकि मैं हर प्रदेश में हो या फिर किसी भी परिवार में हो जहाँ पर मैं कुछ अच्छा चीज़ सीखता हूँ, मैं उन सारी चीज़ों को अपने पूजा पद्धतियों में ऐड करता हूँ। अर्थात मेरे घर के पूजा में आ, मैं जो निजी पूजा करता हूँ असल में वहाँ पर मैं इन सारे रिचुअल्स को ऐड करता हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि अलग-अलग प्रदेश से जो भी सारी अच्छी चीज़ें हैं उसे सीख कर जो है अपनी पूजा में ऐड करना और पूजा को और भी ज़्यादा समृद्ध करना। इससे एक संस्कृति की एकता का भी झलक मिल जाता है दोस्तों। तो इसमें जैसे कि धुनुची मैंने लिया है, इसके साथ साथ ये भोजन का जो पात्र है वो है, कटोरी है, यही मैं बताने वाला हूँ आपको, और आरती के सामान। आरती आप चाहे पंचोनीराजन भी कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर धूप दीप लिया है बस। आरती आपको करना ही है। गृहस्थ लोगों का जो भोजन निवेदन होता है वो मंत्र के माध्यम से नहीं बल्कि आरती के माध्यम से होता है। कहते हैं मंत्र के माध्यम से भोजन निवेदन करने के लिए उपवित का होना ज़रूरी है और कईयों का मत यह है कि दीक्षा होना भी ज़रूरी है। पर जो साधारण गृहस्थ है क्या वो भगवान को भोजन अर्पण नहीं कर सकते? वो कर सकते हैं। भोजन अर्पण के दौरान जो है उन्हें आरती करके भोजन को उन्हें भगवान को अर्पण करना चाहिए। हाँ, जो आचमन पात्र का जल होगा वो भी आपको इसमें छिड़कना है वैसे, और उसके साथ साथ आरती करना है। ये जो होता है मूल रूप से गृहस्थों का जो भोजन निवेदन होता है भगवान को, वो प्रक्रिया होता है। तो हम दूसरे विषयों में नहीं जाते कि कौन कर सकता है, भोग कौन लगा सकता है, कौन नहीं लगा सकता, इस विषय में हम कभी बाद में बात करेंगे। अभी माँ की पूजा है, आपको जो भी भोजन माँ को चढ़ाना है, जो भी आपके परिवार के नियम है, प्रदेश के नियम है, उस हिसाब से आप माँ को भोजन परोस सकते हैं, समस्या नहीं है। उसके साथ बस आपको ध्यान रखना है कि आपको आरती ज़रूर करना है, आवश्यक रूप से आपको आरती करना है। आरती के बिना आप जो है भोजन अर्पण ना करें। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं, इसलिए मैं बार-बार बोल रहा हूँ दोस्तों कि आरती आपको करना ही है, क्योंकि कहा जाता है भोग आरती। मध्याह्न के समय जब आप भोग अर्पण कर रहे हैं भगवान को, तो वो उसका माध्यम जो होगा, उसका प्रक्रिया जो होगा, वो क्रिया जो है वो आरती के माध्यम से ही होगा। तो इसलिए जो है दोस्तों आपको bhog arpan के साथ आप कुछ भी करें, आप बतासा ही क्यों ना भोग में अर्पण करें, आपको आरती करना ही है। ये विषय ध्यान में रखिएगा। अब जो है ये देखिए मैंने थाली और कटोरी और ये धूप ये क्यों लिए हैं। इसमें जो है थाली तो आपको भोग के लिए ही ये समझ में आ गया होगा। आप चाहे तो ऐसा एक पाटा दूसरा भी ले सकते हैं। आप कई लोगों के वहाँ पर पत्थर से बना हुआ या फिर ऐसे कुछ धातु से बने हुए पाटे होते हैं, उसके ऊपर भी वो रखते हैं भोजन को, तो आप चाहे तो रख सकते हैं। भूमि पर रखते हैं तो वहाँ पर ऐसे जल का आपको तीन बार छिड़काव करना है। और अगर आप किसी पाटे पर भी रखते हैं तो वहाँ पर भी आपको तीन बार छिड़काव करना ही है जल का। उसके बाद ही जो है आपको भोजन आदि जो भी सारी चीज़ें वो आपको रखना है। भोजन हमेशा आपको पीतल के जो बर्तन है उसमें ही परोसना चाहिए, या फिर आप जो है मिट्टी के बर्तन में परोस सकते हैं, या फिर केले के जो पत्ते होते हैं उसमें आप परोस सकते हैं। इन तीन चीज़ों में आपको परोसना चाहिए। कभी भी स्टील के जो भी सारी चीज़ें होते हैं या फिर लोग प्लास्टिक में देते उसमें भोजन परोसा नहीं जाता है। स्टील आप फूल वगैरह रखने के लिए या फिर ऐसे कुछ कार्य जो भी दूसरे हैं उसके लिए उन थालियों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पर आपके पास कम से कम भोग यानी भोजन अर्पण करने के लिए कम से कम एक पीतल का थाली आपके पास होना ज़रूरी है। बाकी सारी चीज़ें आप चाहे दूसरे धातु यानी स्टील से ही कर ले, उसमें समस्या नहीं है उतना, पर भोजन के लिए क्योंकि मैं समझ सकता हूँ कि हर चीज़ें पीतल का खरीदना भी शायद सभी के लिए संभव नहीं होगा, तो इसलिए आप दूसरी चीज़ें भले ही स्टील का खरीदें। जैसे कि मैं कहता हूँ आपको कि धूप दीप दानी जो है वो हमेशा पीतल का खरीदना चाहिए, उसी तरीके से भोग के लिए भी आपको जो पात्र लेना है वो आपको पीतल का ही लेना है। अब कटोरी के विषय में आ जाते हैं। ये कटोरी जो है ये कोई दाल या फिर खीर या फिर इस इसके लिए नहीं है, वो आप अलग लगा सकते हैं। इस तरह की कटोरी अगर आपके पास है या फिर मिट्टी के कटोरी में भी जो है आप लगा सकते हैं। पर ये कटोरी जो है इसमें पानार्थ जल यानी कि जो भगवान के जो पान के अर्थात जो जल वो ग्रहण करेंगे वो जल जो है आपको कटोरी में देना है। दक्षिण भारत में ये मान्यता है कि ग्लास का जो प्रचलन है जिसमें हम लोग आज पानी पीते हैं वो बहुत बाद में हुआ है, और उसमें एक, एक पेय पिए जाते हैं जो कि देव पूजा के लिए जो है उसलिए उस बर्तन का इस्तेमाल नहीं होता है। अर्थात जो है क्योंकि ग्लास का जो एक शब्द है वो असल में तो एक इंग्लिश शब्द है, मतलब इंग्लिश में उसका परिचय होता है ग्लास जब हम लोग बोलते हैं, और ग्लास का मतलब असल में होता है कांच से बना, कांच से बना हुआ कोई प्रे पे, आ, मतलब पान करने के पेय जो होता है वो पात्र जो होता है कांच का, ये हमें बोध होता है। पर भगवान की जब हम पूजा कर रहे हैं, हम अपने भगवान को किसी भी प्रकार की कोई जल चढ़ा रहे हैं, जो वो पान करेंगे यानी ग्रहण करेंगे, वो हमें हमेशा ग्लास में नहीं बल्कि ऐसे कटोरी में चढ़ानी चाहिए। बहुत सारे लोग लोटे में भी चढ़ाते हैं, तो लोटे में अगर आप चढ़ाते हैं तो सही है, लोटे के ऊपर आप ऐसे एक कटोरी रख सकते हैं, क्योंकि कटोरी के माध्यम से ही जो है ना जल पान होता है। दक्षिण में अगर आपने देखा होगा वहाँ पर कॉफ़ी हो या फिर जो भी सारे वो दूसरे प्रकार के वो पेय भी पीते हैं जो उनका पारंपरिक होता है। वहाँ पर नारियल पानी भी बहुत सारे लोग जो नारियल के खोपड़े में पीते हैं, जो सेल होता है उसमें वो लोग पीते हैं, नारियल पानी भी डाल के ऐसे डाल के जो है वो पीते हैं। और कॉफ़ी वगैरह ये सब कुछ चीज़ें भी क्या होता है वो ग्लास में या मग में तो लेते हैं, पर पीते जब है तो वो पारंपरिक तौर पर जो है ना कटोरी में डालकर वो पीते हैं। तो इसलिए जो है आपको इस प्रकार के एक कटोरी जो है आपको ले लेना है अगर आप भगवान को जल दे रहे हैं। कई लोग कह सकते हैं कि हम लोग ग्लास में ही देते हैं, हम लोग ग्लास में देंगे, तो ये आपके मर्ज़ी पर निर्भर करता है, आपकी इच्छा के ऊपर निर्भर करता है। मैंने भावना मुझे बहुत अच्छा लगा था तो मैंने इस चीज़ को अपनी चीज़ में ऐड किया। वैसे हमारे घर में भी जैसे क्योंकि कुछ परंपरा है कि शरबत वगैरह देने की, तो वो आज भी ग्लास में दिए जाते क्योंकि पुराने समय से वो चीज़ें कुछ चले आ रहे हैं। हमारे यहाँ पर वैसे तो भोग का चलन नहीं है, पर कुछ विशेष विशेष दिनों में जब ये कार्य किए जाते हैं तो उस समय जो है ये कटोरी का ही मैं इस्तेमाल करने की कोशिश करता हूँ और करता ही हूँ मूल रूप से। तो कटोरी में आप जो है ना जल दें, जो कि भगवान को आप जल देंगे, पेय जो जल होगा वो जब आप देंगे तो उसे कटोरी में देने की ही आप कोशिश करिए। दोस्तों मैंने भावना आपको बताया इसके पीछे का कि जो पेय जो द्रव्य होता है वो ग्लास के माध्यम से पिए जाते हैं। तो ग्लास का जो एक आ, सोच है, आप ग्लास जब भी आप सोचेंगे ना तब आपके मन में एक कांच का वो ग्लास ही आ जाता है सबसे पहले। जैसे हम लोटे के बारे में बात करते हैं तो पीतल का या तांबे का लोटा हमारे दिमाग में सबसे पहले आ जाता है। तो ग्लास जब भी हम बात करते हैं ना तो कांच का मेरे तो आ जाता है, मतलब मेरे दिमाग में तो वही सबसे पहले आ जाता है। तो इसलिए जो है आप पारंपरिक रूप से जब पूजा कर रहे हैं और सनातन कुछ पद्धतियों का अगर अनुसरण कर रहे हैं bhog arpan में भी, तो उसमें जो है अगर आप एक कटोरी में ही जल देंगे तो ये ज़्यादा अच्छा होगा, ये मेरे ख्याल से। और लोटा भी अगर रखते हैं तो उसके साथ कटोरी एक रखने की कोशिश करिए। अब विषय आ जाते हैं ये धूप पर। तो धूप मैंने यहाँ पर क्यों रखे, अर्थात धुनुची मैंने यहाँ पर क्यों रखे? दोस्तों ये भी एक मान्यता है कि जो भोग हम चढ़ाते हैं उसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव ना आ जाए, अर्थात पॉजिटिव ऊर्जा जो होता है ना वो दो प्रकार के होता है और दोनों प्रकार की चीज़ें हमारे खान पान से लेकर हमारी सारी चीज़ें अर्थात हमारे हर इंद्रियों को प्रभावित करता है, नेगेटिव और पॉजिटिव। हम भगवान के लिए जो धूप जलाते हैं, आरती करते हैं, ये हमारे नेगेटिविटी को दूर करके हमारे भीतर पॉजिटिविटी को लाता है। तो इस वजह से जो है अगर आप जब भोग चढ़ा रहे हैं, जब आपने जो है इस तरह जल का छिड़काव करके थाली रख दिए, जल चढ़ा दिए, उसके बाद या फिर उससे पहले भी, उससे पहले भी कई जगह पर मैं देखता हूँ कि वहाँ पर शंख बजाए जाते हैं और उसके बाद धूप जलाए जाते हैं। ये परंपरा मैंने यहाँ पर भी अर्थात हमारे यहाँ पर भी कुछ परिवारों में देखे हैं, कुछ मंदिरों में मैंने देखे हैं, पर उतना ज़्यादा नहीं है। पर वहाँ पर bhog arpan, दक्षिण भारत में भोग जब भी अर्पण किया जाता है तो मैंने देखा है कि वहाँ पर धूप जलाते ही है, ताकि भोग जो अर्पण किए जाते हैं उन भोग यानी भोजन जो मूल रूप से होता है, भोग या भोजन जो भी आप बोल लीजिए, भोग के कॉन्सेप्ट कुछ अलग होते हैं, भोजन के कॉन्सेप्ट कुछ अलग होते हैं, ये अलग आलोचना के विषय। तो भोग या भोजन जो है वो जो भी आप चढ़ा रहे हैं उसके ऊपर किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी का साया ना हो, अर्थात नेगेटिव ऊर्जा जो है उस भोजन को खराब ना करे, क्योंकि वो देवता के भोजन है। तो इसलिए जो है ना उस नेगेटिविटी को दूर करने के लिए आ, ये धूप जलाए जाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि कई लोग क्या करते हैं, सबसे पहले शंख बजाते हैं, उसके बाद धूप जलाते हैं, उसके बाद भोजन लेकर आते हैं और भोजन भगवान के सामने रखते हैं, ताकि जो है किसी भी प्रकार की कोई नेगेटिविटी उसमें किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव ना डाल सके। तो आप जब जो है अपने भोग लाए, या पहले से आप धूप जला लीजिए, या पर भोग के समय भोग जब आप अर्पण कर रहे हैं विधिवत तरीके से जो है भगवान के सामने आप रख रहे हैं, तो उस समय भी आप धूप जला लीजिए। धूप जलाने के बाद जो है आप चाहे तो आपके पास दोनों धुनुची नहीं है तो इसी धुनुची से आप जो है आरती कर लीजिए, पर धूप आप जो है जब भोजन आप चढ़ा रहे हैं तब आपको धूप जलाना ही है। ये विषय जो है आपको ख्याल रखना है। ये जो कारण है ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा, ये मुझे बहुत ही सही लगा था, क्योंकि हाँ ये एक विषय होता है कि नेगेटिव ऊर्जा हमारे खान पान से लेकर हमारे बहुत सारी चीज़ों को प्रभावित करता है। हमारे पूजा पाठ में भी आप देखिएगा, पूजा करने बैठते तो आपको कुछ दूसरे चीज़ों का ख्याल आ जाता है, कुछ गंदी चीज़ें शायद आपके दिमाग में आ जाते हैं। अब ऐसा नहीं है कि वो आप देखते हैं या फिर आप वही सारी चीज़ों में आपका मन है, ऐसा नहीं है, पर वो सारी चीज़ें कहीं से आ जाता है मन में, तो वो क्या होता है, वो नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव होता है। तो नेगेटिव उस ऊर्जा को कम करने के लिए ही जो है ना यहाँ पर जब आप bhog arpan कर रहे हैं, यानी नेगेटिव ऊर्जा को ख़त्म करने के लिए यहाँ पर धूप जलाए जाते हैं। तो आप राल गुग्गुल वाला या फिर षडंग धूप जो भी आप जला रहे हैं वो आपको जलाना चाहिए। मैं आपको कहूँगा आप भोग दान से पहले ही धूप जला लीजिए, उसके बाद धूप ले, भोग लेकर आइए, यानी भोजन लेकर आइए, भगवान के सामने रखिए और उसके बाद जो है जो आचमन का जल होगा उससे आप इस तरीके से भोजन के ऊपर छिड़के और फिर आरती करिए, तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। पर अगर आप जो है भोग रखने के बाद भी धूप जलाते तो भी ठीक है, मूल रूप से ये विषय है कि आपको धूप जलाने चाहिए। जब भोजन आप भगवान के सामने रख रहे हैं तो आपको धूप जलाने चाहिए ताकि उस नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव जो है किसी भी प्रकार से आपके चढ़ाए गए जो भोजन है जो कि भग, भगवान को आपने अर्पण किए उसके ऊपर ना पड़े। तो ये विषय जो है आप अगर आ, आ, मतलब आपको अगर अच्छा लगता है तो आप अपनी पूजा में ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों यही था पूजा के मतलब bhog arpan के रिचुअल्स जो मैंने सीखा था और मैं अपनी पूजा में जो है इस चीज़ का फॉलो करता हूँ। तो मैंने मुझे लगा कि आप लोगों को भी एक बार बता दूँ, अगर आप लोगों को अच्छा लगता है नवरात्रि के दिनों में आप इसका फॉलो कर सकते हैं। तो ये वीडियो देखकर मुझे बताइएगा कि ये विषय आप लोगों को कैसा लगा, ये जो नई जानकारी है वो आप लोगों के लिए कितने फ़ायदेमंद लगा और ये आप लोगों में से कौन-कौन लोग घर पे करते हैं, क्योंकि हो सकता है कि कई लोग आ, करते ही है अपने घर पे पहले से ही इस क्रिया को जानते हैं। जैसे मैंने बताया आपको कि शंख बजाए जाते, धूप जलाए जाते, कई मंदिरों में या फिर कुछ घरों में भी इसकी प्रचलन है। मतलब ज़्यादा ये नहीं है, ये बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं है, पर होता तो है, तभी जो है ना वहाँ पर भी ये प्रचलित है। तो ये आप में से किन के घरों में प्रचलित है, आप में से अगर कोई करते हैं तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।